नमस्ते मित्रों आज के कई वामपंथी अख़बार उन्हें अख़बार नहीं कर सकते बल्कि वह वेब पोर्टल हैं जैसे दा क्विंट सेखर गुपता का दा प्रिंट दा वायर उसके अलावा खलीज टाइम्स नियुवार टाइम्स दूसरे तमाम विदेशी अख़बारों में ये ख़बर छपी है कि हेड्लाइन साब देखिए मैं ये दिखा रहा हूँ ये हेड्लाइन देखिए ए आई डी एन ने डी जी सी आई से कहा भारत बायोटेक के वेक्सिन का अप्रूबल वापस ले और ये संसनी खेज हेड्लाइन दुनिया के सभी आप देखेंगे तो सभी मतलब नियुवार टा वामपंथी साइट्स हैं टेलिग्राफ पर जो सबसे ज़्यादा मोधी विरोधी है उस पर भी आ गई पतलब हरकंप मच गया कि ये क्या है मैं भी चकित हो गया कि ये कौन सी संस्था है जिसने कहा कि भारत में बनी वेक्सीन का अप्रूबल आप वापस लीजिए फिर मैंन मैं रिसर्च किया तब पता चला कि AIDN का पूरा नाम है All India Drugs Action Network अब मैंने जब इस संस्था के बारे में सर्च किया तब मुझे इस संस्था की कोई वेबसाइट नहीं मिली बलकि आप ये देखिए यहाँ पर आप देखिए ये संस्था एक वर्ड प्रेस पर है वर्ड प्र इसे खर्च किये हुए उसके बाद जब मैंने इस संस्था के बारे में जानना चाहा कि भाई ये संस्था है कौन ये इतनी बड़ी तब पता चला कि ये संस्था एक इंडिपेंडेट नेटवर्क है नान गवर्मेंट एंजियो का जो रिशनल यूज आफ इसेंसेल मेडिसी के बारे में ये कोई काम करते हैं और पता चला कि ये Communist Party या फिंडिया से जुड़े हुए हैं आप खुद सपर सकते हैं कि ये संस्था क्या काम करती है ये संस्था एक Communist संस्था है इसके पास कोई वह ऐसी कोई-इस कोई हो नहीं क्या में आप कर सके हैं मिस्टर एम खान है जो एलाइसी आफिंडिया में नोकरी करते हैं धारवा करनाटक में रहते हैं ये उनका मुबाईल लंबर है ये ये संस्था चलाते हैं और कोई भी व्यक्ति इस संस्था के नाम एक हजार उपए का डिमांड ड्राफ्ट दे करके कोई संस्था एक हजार उपए का और कोई परसं सो रुपए दे करके मात्र सो रुपए दे करके इसका सतर से बन सकता है अब आप सोचिए दरसल ये जो वामपंथी है ये भारत के सबसे बड़े दुस्मन हैं ये चीन के दलाल हैं कहने को तो ये पस्चिम का विरोध करते हैं लेकिन ये पस्चिम के सबसे बड़े एजेंट हैं इनके पेट में इस बात की पीड़ा हो रही है कि भारत जैसा देश वेक्सिन कैसे बना लिया अभी तक दुनिया में सिर्फ रूस चीन अमेरिका ब्रिटेन जैसे पांच देशों ने अपनी वेक्सिन बनाई है भारत पहला ऐसा देश जिसने वनाया है और 20 के 190 देशों ने हारत से वेक्सिन का रिक्वेस्ट किया है अभी कल खबर आई कि ब्राजील ने 50 लाख जोजबुक कराई है इवन की भीक्सित देश जिने हम विक्सिक देश कहते हैं, स्वीडन, नार्वे जैसे देशों ने भारत से वेक्सीन बुक कराई है अब इनके पेट में ये पीडाओ मल रही है कि भारत इतनी तरक्की क्यों कर रहा है इसलिए ये भारत में बनी ही वेक्सीन को बदनाम करने के लिए इस तरह की फरजी संस्थाओं का जिनका कोई वजूद नहीं है जिनका कोई काम नहीं है उनको उनका नाम लेके ये बदनाम कर रही है ओके मित्रो नमस्कार धेंक्यू धन्यवाद